Anurag MBBS from SP medical college Bikaner. So guys, आज हमारा Forensic medicine में टॉपिक है Mechanical injuries. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है गाइस। मैकेनिकल इंजरी आपके क्वेश्चन आता है, मैकेनिकल इंजरी पे आता है, ठीक है, या तो Abrasion पे आएगा, लेसरेशन पे आएगा, ठीक है। बहुत सारी टाइप की Mechanical injuries होती हैं। इस वीडियो में हम इंट्रोडक्शन लेंगे, then Classification करेंगे कि कौन कौन सी Mechanical injuries होती हैं, एंड then Abrasion को डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत आसान सा एक्सप्लेनेशन है गाइज, तो आराम से रिलैक्स होकर बैठिए, सब कुछ समझ में आएगा, ये अपना वादा है। स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। गाइस, मैकेनिकल इंजरी क्या होती है? Refers to the injury caused by external forces. मान लो ये आप ह्यूमन हो, ये एक ह्यूमन है, ठीक है, ये एक ह्यूमन है, सुंदर सा ह्यूमन है, ठीक है। ऐसे अब इस ह्यूमन के <clears throat> इस ह्यूमन पर अटैक हुआ, अटैक हुआ वेपन से। ये हमारा चाकू है, चाकू है, इस चाकू से इस ह्यूमन पे अटैक हुआ। तो इस ह्यूमन पे जैसे अटैक हुआ गाइस, एक्सटर्नल फोर्स क्या है? चाकू हो गया, ठीक है। एक्सटर्नल फोर्स क्या हो गया? चाकू हो गया, ठीक है। चाकू से वार हुआ इस ह्यूमन पे, तो इस ह्यूमन के ऊपर कुछ इंजरीज डेवलप हो जाएंगी, इस इस ह्यूमन के ऊपर कुछ इंजरीज डेवलप हो जाएंगी, and that injuries are known as mechanical injury. तो refers to the injury caused by external forces और फिजिकल ट्रॉमा, ठीक है, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है। अब देखो गाइस, यहाँ देखिए Mechanical injuries देखते हैं। यहाँ पे, यहाँ देखिए, देखो blunt force injury. Blunt force मतलब ऐसा वेपन जो नुकीला नहीं हो, जैसे हथौड़ी होती है, हथौड़ी आगे से नुकीली नहीं होती, ठीक है, मतलब आगे से कैसे होती है हथौड़ी। देखो यहाँ देखते हैं, देखो ये देखिए, ये देखिए, ऐसा कुछ है। मतलब ब्लंट फोर्स क्या होता है? ब्लंट फोर्स मतलब आगे से नुकीली ना हो। ये देखो, ये देखो, ठीक है, ओके। पत्थर, कोई गोल गोल पत्थर है उससे मारा, वो भी ब्लंट फोर्स हो गया, ठीक है। Sharp force injury, sharp force मतलब एकदम शार्प, जैसे कुल्हाड़ी होती है, कुल्हाड़ी एकदम शार्प होती है आगे से, ठीक है, या फिर चाकू हो गया, ठीक है, वो होता है sharp force. Fire arm and blast wound, ठीक है, फायर आर्म मतलब गोली लगी तो ऐसा वाउंड होएगा। तो मतलब बहुत सारे फोर्सेस यहाँ पर लगते हैं और इंजरी होती है। जैसे ब्लंट फोर्स लगा तो इस तरह की इंजरी हो जाएगी, एंड शार्प फोर्स लगा तो इस तरह की इंजरी होएगी, फायर आर्म वाली मतलब गोली लगी तो इस तरह की इंजरी होएगी, ठीक है। तो अलग अलग फोर्स जो लगते हैं वो अलग अलग टाइप की इंजरी प्रोड्यूस करते हैं, और इन सभी इंजरी को मिला के क्या कहते हैं? मैकेनिकल इंजरी कहते हैं, मैकेनिकल इंजरी कहते हैं, ठीक है। तो अब गाइज हमें हमें इंजरी हुई, माई बहुत सारी इंजरी यहाँ पर देखो, इस टाइप की इंजरी मिली तो हम पता कर सकते हैं कि कौन सा फोर्स लगा है, इस तरह की इंजरी मिली तो हम पता कर सकते हैं कि किस किस वेपन से इसकी मौत हुई है, किस वेपन से इसकी मौत हुई है, क्योंकि टाइप ऑफ इंजरी बता पता करके हम पता लगा सकते हैं कि जो वेपन कौन सा यूज हुआ है, ठीक है, एंड कैसे यहाँ पर डेथ हुई है ह्यूमन की, ठीक है। तो गाइस फोरेंसिक जो एक्सपर्ट्स होते हैं, जो फोरेंसिक एक्सपर्ट्स होते हैं, जो फोरेंसिक एक्सपर्ट्स होते हैं वो ये गाइस ये काम करते हैं, वो एनालाइज करते हैं इन इंजरीज को, इन Mechanical injuries को वो क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं टू डिटरमाइन द कोज, पता करते हैं कि क्या कोज है इस इंजरी का, नेचर ऑफ इंजरी क्या है एंड कैसे ये इंजरी हुई है, मैकेनिज्म ऑफ इंजरी क्या है, ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ इंजरी क्या है। तो फोरेंसिक एक्सपर्ट यही काम करते हैं। और इन सभी के भाई हमको पता लग गया अगर कि कौन से वेपन से हुई है, कब हुई है, कितने टाइम पहले हुई है, तो हम पता कर सकते हैं, हम पता एविडेंस पता कर सकते हैं कि भाई कि इस जो भी क्लिनिकल एग्जामिनेशन, मान लो कोई मर्डर हो गया, मर्डर हो गया तो मर्डर में हमें एविडेंस मिल सकते हैं इस मैकेनिकल इंजरी की डिटेल एक्सप्लेनेशन से, ठीक है। तो ये मैकेनिकल इंजरी ये काम आती है, फोरेंसिक एक्सपर्ट बहुत काम आते हैं मैकेनिकल इंजरी को डिफाइन करने के लिए। क्लियर, आगे चले, ओके। अब गाइस Classification देखते हैं। मैकेनिकल इंजरी बहुत तरीके की हो सकती है और उसका बेसिस क्या है कि टाइप ऑफ फोर्स, कि कैसा फोर्स यहाँ पर इन्वॉल्व हो रहा है, कैसा फोर्स इन्वॉल्व हो रहा है, उस तरीके से मैकेनिकल इंजरी को हम बहुत सारे टाइप्स में क्लासीफाई करते हैं। For example blunt force, blunt force मतलब आगे से शार्प ना हो, आगे से मतलब ऐसे शार्प ना हो, ब्रॉड एजेस रखता हो, ठीक है, ठीक है, ब्रॉड हो आगे से, वेपन क्या हो, ब्रॉड हो। देखो ये वेपन क्या है, ब्रॉड है यहाँ से, ठीक है, हथौड़ी होती है वो ब्रॉड होती है, ठीक है। <clears throat> तो गाइस ब्लंट फोर्स अगर लगता है तो क्या, कौन सी इंजरी होती है, कौन सी इंजरी होती है, याद रखना, याद रखना एसी लेके फरार, इसका एक निमोनिक है, एसी भाई एयर कंडीशनर होती है ना, एसी लेकर फरार हो गया, एसी लेकर, एसी लेकर फरार, फरार, वैसे भी याद कर सकते हो, जस्ट निमोनिक है। Abrasion, contusion, laceration and fracture, ये अलग अलग टाइप की क्या है, इंजरीज है। क्या है इंजरी। ब्लंट फोर्स जब अब लगता है, भाई ये क्या है, भाई ये वेपन है मान लो, ये इसका ये क्या है, ये भी ब्लंट फोर्स है क्योंकि शार्प नहीं है, आगे से शार्प नहीं है, गोल है आगे से, तो ये भी क्या है, ब्लंट फोर्स है। अगर मैं जोर से मारूंगा, जोर से मारूंगा तो यहाँ पर कौन सी इंजरी हो सकती है, Abrasion भी हो सकता है, कंट्यूजन भी हो सकता है, ठीक है। तो Abrasion, कंट्यूजन, लेसरेशन, फ्रैक्चर, चार तरह की इंजरी होती है ब्लंट फोर्स से। इसका निमोनिक है एसी लेकर फरार, एसी लेकर फरार, भाई एसी एयर कंडीशन लेकर फरार, ठीक है। अगर शार्प फोर्स से इंजरी हो रही है, शार्प फोर्स, शार्प फोर्स मतलब जैसे कुल्हाड़ी हो गई, कुल्हाड़ी हो गई, ये कुल्हाड़ी है, ठीक है, एक्स है, देखो यहाँ से शार्प है, क्या है, शार्प है, ठीक है, शार्प है। जब स्किन पे लगेगा तो इस तरह का वाउंड होता है और उस वाउंड को हम बोलेंगे चॉप वाउंड। क्या बोलेंगे, चॉप वाउंड। डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में चॉप, चॉप वाउंड के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। जस्ट हम ओवरव्यू ले रहे हैं, Classification ले रहे हैं, और Classification ऑफ मैकेनिकल इंजरी बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ठीक है। Sharp force, incise wound, incise wound अगर चाकू से हो रहा है, मान लो चाकू एकदम ऐसे लगा है, मान लो ये स्किन है, स्किन है और चाकू ऐसे लगा है तो इस तरह का वाउंड होएगा, इंसाइज वाउंड उसे कहते हैं। तो इंसाइज वाउंड चाकू से एंड चॉप वाउंड किससे, एक्स से, मतलब कुल्हाड़ी से जो होता है वो चॉप वाउंड हो गया। तो शार्प फोर्स से, शार्प फोर्स अगर लग रहा है तो दो तरह की इंजरी होंगी, एक होता है इंसाइज वाउंड, एक होता है चॉप वाउंड वाली इंजरी, ठीक है।
अगर पॉइंटेड एंड है, फॉर एग्जांपल चाकू इस तरह से लग रहा है, ऐसे परपेंडिकुलर इस तरह, मान लो चाकू ये पॉइंटेड है, देखो मान लो ये चाकू है, ये पॉइंटेड एंड है, अगर ऐसे लग रहा है पॉइंटेड एंड है, इसे बोलेंगे स्टेब वाउंड। क्या बोलेंगे? और जो इंजरी होगी उसे क्या बोलेंगे? स्टेब वाउंड बोलेंगे। क्या बोलेंगे? स्टेब वाउंड बोलेंगे, ठीक है। चौथा Classification है फायर आर्म इंजरी। फायर आर्म मतलब बुलेट से गोली चली है, गोली चली है, ठीक है, उसको बोलेंगे फायर आर्म इंजरी। तो चार तरह से हमने क्लासीफाई किया है, ब्लंट फोर्स से ऐसे लेकर फरार, शार्प फोर्स से incised and chop wound, pointed end से stab wound and firearm injuries, ठीक है। चार तरह का हम यहाँ पर क्लासीफाई कर दिए चार तरीके से। ओके, आगे चलते हैं। अब बात करते हैं Abrasion की। देखो Abrasion ब्लंट फोर्स से, ब्लंट फोर्स से जो ब्लंट फोर्स लगा, फिर कौन सी इंजरी होती है? Abrasion. हम डिटेल में क्या पढ़ेंगे? Abrasion. Abrasion मतलब थोड़ा छिलना, छिलना नहीं जानते आप, मतलब थोड़ा बहुत छिल जाता है, ठीक है, छिल जाता है, उसे Abrasion कहते हैं। क्लियर? तो Abrasion को हम ग्रेवल रेस भी कहते हैं। इसके अंदर गाइस क्या होता है, देखो ये लेयर्स है स्किन की, ये ऊपर होगी एपिडर्मिस, देन ये होगी बीच वाली डर्मिस, देन नीचे सबक्यूटेनियस फैट होता है। तो Abrasion में क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ जो ऊपर वाली जो लेयर होती है स्किन की वो इन्वॉल्व होती है, दैट इज एपिडर्मिस. नीचे तक इंजरी नहीं होती guys, injury of epidermis, only epidermis he involve होती है, ठीक है। Most significant injury from a medico legal perspective, significant injury हम इसे कहते हैं Medicolegal पर्सपेक्टिव से, ठीक है। अब गाइस Abrasion हुआ है भाई, Abrasion ये स्किन है, स्किन के ऊपर वाली लेयर क्या है? एपिडर्मिस है, यहाँ पर इंजरी हुई, अब इस, इस एपिडर्मिस में खरोंच आएगी, खरोंच बोलते हैं उसे, Abrasion बोलते हैं, खरोंच, ठीक है, छिल जाता है थोड़ा बहुत, तो ये मान लो इस छिल गया, उसे हम Abrasion बोलेंगे। अब छिलना गाइस दो तरह से, दो फोर्स से छिल सकता है, किस से छिल सकता है? फॉर एग्जाम्पल हमारी क्या है, स्किन है, ये हमारी स्किन है, अगर यहाँ पर टेंजेंशियल फोर्स लग रहा है, मतलब ऐसे ऐसे फोर्स लग रहा है, मतलब यह फोर्स आया और ऐसे लग गया, टेंजेंशियल मतलब मान लो ऐसे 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 ऐसे, टेंजेंशियल, टेंजेंट जानते हो ना, मतलब स्किन ये टेंजेंट ऐसे होता है, ठीक है। टेंजेंशियल फोर्स आया तो हमारे क्या होएगा, स्किन पे स्क्रैच बन जाएंगे, क्या बन जाएंगे, स्क्रैच बन जाएंगे या फिर ग्रेज बन जाएंगे, ठीक है, ठीक, स्क्रैच यहाँ पर डेवलप हो जाएगा। अगर परपेंडिकुलर फोर्स आ रही है, स्किन है, परपेंडिकुलर फोर्स लग रहा है, देन प्रेशर Abrasion बनेगा, क्या बनेगा, प्रेशर Abrasion. आगे देखेंगे प्रेशर Abrasion क्या होता है, ठीक है। तो टेंजेंशियल फोर्स लग सकता है and perpendicular force, tangential force तो ऐसे लगेगा और परपेंडिकुलर फोर्स ऐसे लगेगा, ठीक है, ऐसे लगेगा। ओके, परपेंडिकुलर फोर्स का मैं एग्जांपल दूं आपको तो देखो गाइस, देखो क्या होता है, परपेंडिकुलर फोर्स का एग्जांपल दूं तो आप जो फांसी लगाते हैं, फांसी पंखे पे लटक के लटक जाते हैं, तो गाइस वो नोट बनाते हैं, भाई रस्सी है, रस्सी यहाँ पर बांधते हैं, रस्सी यहाँ पर बांधते हैं, तो गाइस रस्सी यहाँ पर बांधते हैं तो जैसे ही नीचे गिरेगा, जो रस्सी है, रस्सी के जो मार्क्स हैं वो यहाँ पर पड़ने लग जाते हैं, यहाँ पर पड़ने लग, जो रस्सी के मार्क्स हैं वो यहाँ पर पड़ने लग जाएंगे, ठीक है। फॉर मैं फॉर एग्जांपल मेरे पास ये स्टेथोस्कोप है, ये स्टेथोस्कोप है, मान लो ये रस्सी है, ठीक है, रस्सी है, तो रस्सी ऐसे आएगी, ठीक है, ऐसे ऐसे आएगी, तो जो रस्सी के जो मार्क्स है ना गाइस वो अपनी नेक पे पड़ने लग जाएंगे, तो इसे हम बोलेंगे प्रेशर Abrasion. प्रेशर के कारण यहाँ पर रस्सी के जो मार्क्स हैं, ठीक है, लाइगेचर जिसे बोलते हैं, लाइगेचर मार्क्स हमारे यहाँ पर आ जाएंगे, हमारे नेक पे बन जाएंगे, तो उसे हम बोलते हैं परपेंडिकुलर फोर्स से या फिर प्रेशर Abrasion उससे डेवलप हो जाएगा। क्लियर, ओके। अब गाइस ये देखो, ये एब्रेजन्स हैं, एब्रेजन्स हैं, देखो ये खरोंच लग रही है। अब देखो, अब देखो Abrasion के बहुत सारे टाइप्स हम देखेंगे अभी, ठीक है। तो ये सारे अब क्या है, Abrasion है। देखो एपिडर्मिस इन्वॉल्व हो रही है इनमें, मतलब ऊपर ऊपर से यहाँ पर, क्लियर। Abrasion में सिर्फ एपिडर्मिस इन्वॉल्व होती है, आपको पता है। नो ब्लीडिंग, ब्लीडिंग यहाँ पर नहीं होती, ना ही स्कार बनता है, कोई भी स्कार नहीं बनता। और ऑल Abrasion आर सिंपल, मतलब ऐसे डेंजरस नहीं होती, लाइफ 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 मतलब इंडेंजर नहीं होती, मतलब मृत्यु नहीं होती गाइस, ठीक है, डेथ नहीं हो सकती Abrasion से, क्योंकि ना तो कोई ब्लीडिंग होती है। तो सभी Abrasion सिंपल होते हैं, सिंपल हर्ट मतलब सिंपल इंजरी होती है, एक्सेप्ट कॉर्नियल Abrasion. अगर कॉर्निया के ऊपर Abrasion हो जाए तो गाइस ग्रीवियस हर्ट आता है, वो लाइफ इंडेंजर कर सकता है। क्या, इंपेयर विजन, विजन को इंपेयर कर देगा, एंड हेंस ग्रीवियस हर्ट, मतलब वो अपनी लाइफ में बहुत बड़ा रोल अदा करता है, ठीक है। कॉर्निया, अगर कॉर्निया का Abrasion हो जाए तो दिक्कत हो जाएगी गाइस, वो क्या है, ग्रीवियस हर्ट है, ओके। ग्रीवियस हर्ट मतलब लाइफ इंडेंजरिंग एंड जो हमारा <clears throat> नॉर्मल जीने की जो नीड है वो खत्म हो जाए उस इंजरी से, तो उसे हम बोलेंगे ग्रीवियस हर्ट, ओके। तो Abrasion में ये सारी चीजें होगी। टाइप्स ऑफ Abrasion, Abrasion के टाइप्स हम देख लेते हैं। सबसे पहला आता है स्क्रेच Abrasion. क्या आता है, स्क्रेच Abrasion. स्क्रेच Abrasion मतलब स्क्रेच, स्क्रेच हो जाए। फॉर एग्जांपल नेल पिन है हमारे पास, मान लो कोई भी पिन है, पिन है या फिर नेल्स, नेल्स है, ये मेरे मान लो बड़े नेल्स है, मैंने ऐसे कर दिया तो नेल्स जो लग जाते हैं, अपन नेल्स ऐसे बड़े नेल्स होते हैं किसी के, तो ऐसे बड़े नेल्स से अपन ऐसे कर देते हैं, लड़ाई होती है अपने भाई बहनों से, तो ऐसे नेल्स छिल जाता है ना अपना स्किन, तो वो क्या है, स्क्रेच Abrasion है। क्या बोलते हैं उसे, स्क्रैच Abrasion. फॉर एग्जाम्पल यहाँ देखिए इस डायग्राम में देखिए स्क्रैच Abrasion हो रखा है, क्लियर, ठीक है, okay. Grazed abrasion, grazed abrasion यहाँ पर देखिए, ग्रेज्ड Abrasion ब्रश बर्न भी कहते हैं, जिसे स्लाइडिंग Abrasion भी कहते हैं। ये Abrasion जो है रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में देखा जाता है। भाई मान लो गाड़ी चल रही है, गाड़ी, ये गाड़ी है मेरी गाड़ी है, ये ह्यूमन है, गाड़ी चल रही है, ह्यूमन है, एक्सीडेंट हो गया, तो एक्सीडेंट हो गया तो ये ह्यूमन रोड पे पड़ जाएगा, ये ह्यूमन रोड पे पड़ जाएगा और घिसेगा, रोड से फ्रिक्शन लगेगा तो ये इस छिल जाएगा, ये ह्यूमन छिल जाएगा। क्या हो जाएगा इस ह्यूमन का, इस ह्यूमन की स्किन छिल जाएगी फ्रिक्शन से। जो रोड है भाई, ये गाड़ी चल रही थी, ये गाड़ी चल रही थी, ये गाड़ी चल रही थी, ये रोड पे ह्यूमन खड़ा था, ये ह्यूमन खड़ा था, ठीक है। अब जैसे गाड़ी जाएगी, गाड़ी इसको टक्कर मारेगी तो एक ह्यूमन कहाँ जाएगा, ये ह्यूमन नीचे गिर जाएगा, गिर जाएगा और इस रोड से फ्रिक्शन लगेगा, इस रोड से फ्रिक्शन लगेगा और इसके बहुत छिल जाएगी इसकी स्क्रीन, उस स्किन को छिल जाएगी, स्किन छिल जाएगी तो Abrasion हो जाएंगे, उस Abrasion को बोलते हैं ग्रेज्ड Abrasion. क्या बोलते हैं गाइस? ग्रेज्ड Abrasion, ठीक है, ग्रेज्ड Abrasion. देखिए यहाँ पे देखिए ये जो Abrasion है इस तरह का यहाँ पे छिल जाएगी स्किन, इसे बोलते हैं ग्रेज्ड या फिर ब्रश्ड Abrasion बोलते हैं। क्लियर, ठीक है, आगे चलते हैं। थर्ड होता है पैटर्न Abrasion. पैटर्न Abrasion दो तरह का होता है गाइस। पैटर्न Abrasion मतलब पैटर्न मतलब जो वेपन यूज हो रहा है उसका, जो वेपन यूज हो रहा है गाइस उसका पैटर्न हमारे स्किन के ऊपर पड़ जाए। कैसे पड़ जाए मैं बताता हूँ, ध्यान से सुनना। दो तरह का होता है, एक होता है इम्प्रिंट Abrasion, एक होता है प्रेशर Abrasion. इम्प्रिंट Abrasion मतलब क्या होता है गाइस, ध्यान से देखना। इम्प्रिंट Abrasion मतलब क्या होता है गाइस, मान लो ये हमारी स्किन है, ये हमारी स्किन है, स्किन है, ठीक है, स्किन है। अब इस स्किन के ऊपर, इस स्किन के ऊपर लार्जर फोर्स लगे, एकदम लार्ज फोर्स लगे, वो भी बहुत शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए। कितना? शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए, एसपीटी मतलब शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए लार्ज फोर्स लगे, लार्ज फोर्स, एकदम लार्ज फोर्स लगे हमारे स्किन पे for short period of time, एकदम शॉर्ट पीरियड। देखो ये फोर्स लग गया, लार्ज फोर्स लगा, लेकिन टाइम पीरियड बहुत कम है, तो उसे बोलेंगे इम्प्रिंट Abrasion, और उससे जो Abrasion डेवलप होएगा उसे बोलेंगे इम्प्रिंट Abrasion, ठीक है। For example, for example for example tyre marks, tyre marks, आपका एक्सीडेंट होता है, एक्सीडेंट होता है, कोई भी आप जैसे ट्रक के नीचे आ गए हो, ठीक है, ठीक है, तो जो टायर कोना ट्रक के नीचे आए हो, मान लो ये आप चल रहे, ये ट्रक है, ये आप चल रहे थे, तो साइड में से टायर आपके स्किन के होते हुए ऐसे निकल गया, तो एकदम लार्ज फोर्स लगा, तो, तो टायर के जो मार्क्स हैं वो आपकी स्किन के ऊपर पड़ जाएंगे, स्किन के ऊपर पड़ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, लार्जर फोर्स लगा for short duration of time, short duration of time, ठीक है। और उसकी वजह से गाइस एपिथेलियम जो है वो क्रश हो जाता है और आपका जो स्किन के ऊपर जो टायरिंग, टायर के जो मार्क्स हैं वो आपको विजिबल हो सकते हैं। क्लियर। तो उसे बोलते हैं इम्प्रिंट, मतलब इम्प्रिंट मतलब प्रिंट लग गया भाई, प्रिंट लग गया कि किससे यहाँ पर इंजरी हुई है, किससे इंजरी हुई है, ठीक है, समझ में आ गया। मतलब मान लो आप चल रहे थे, ये ट्रक चल रहा था, ये आप रोड पे खड़े थे, तो ट्रक मान लो इस, इस दर से थोड़ा सा गुजरा, तो टायर का कुछ हिस्सा आपके स्किन के ऊपर लगा, तो टायर कितना भारी होता है, तो tyre guys large force over short period of time लगा, तो इससे और जो Abrasion डेवलप होएगा उसे हम बोलेंगे इम्प्रिंट Abrasion, ठीक है, क्योंकि इम्प्रिंट मतलब टायर का प्रिंट यहाँ पर आपके स्क्रीन पे लग गया है, ठीक है, स्किन पे, ओके।
सेकंड आता है प्रेशर Abrasion. प्रेशर Abrasion में क्या होता है गाइस, प्रेशर Abrasion में क्या होता है, फोर्स तो कम होता है, ये हमारी स्किन है, फोर्स तो कम है लेकिन फोर्स कम है लेकिन लार्ज पीरियड ऑफ टाइम के लिए फोर्स है। फॉर एग्जांपल आप <coughs> लटके हुए हो, ठीक है, पंखे पे लटक गए आप, ठीक है, पंखे पे लटक गए लाइगेचर मार्क से, ठीक है, ये हमारी रस्सी है, ठीक है, रस्सी है, पंखे पे लटक गए। तो गाइस पंखे पे लटक गए तो ऐसे ऐसे लटकोगे तो आपके जो वेट है वो यहाँ पर पड़ेगा, यहाँ पर पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे ये लाइगेचर मार्क ऐसे हो जाएगा, लाइगेचर मार्क ऐसे हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर क्या लग रहा है, वो आपकी बॉडी का प्रेशर लग रहा है, ठीक है, फोर्स लग रहा है। तो फोर्स ज़्यादा फोर्स नहीं है लेकिन मोर टाइम के लिए, सो, मतलब फोर्स लेस है लेकिन applied for large period of time, force is less but applied for large period of time, ठीक है। तो लाइगेचर मार्क, लाइगेचर मार्क मतलब जो रस्सी है, ठीक है, जिससे फांसी लगेगी वो यहाँ पर विजिबल होने लग जाएगी, उसके मार्क्स यहाँ पर विजिबल होने लग जाएंगे, उसे बोलते हैं लाइगेचर मार्क। तो प्रेशर के कारण यहाँ पर आपको यहाँ पर Abrasion देखने को मिलेगा, ठीक है। इसमें क्या होता है, force perpendicular acting on the skin resulting crushing of epithelium. यहाँ पर फोर्स परपेंडिकुलर है स्किन के ऊपर और उसके कारण क्रशिंग ऑफ एपिथेलियम यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो दो तरह के Abrasion हो गए पैटर्न में, imprint abrasion and pressure abrasion. Clear, okay. अब गाइस Abrasion में देखें लीनियर Abrasion, लीनियर Abrasion जिसे हम आ, क्या बोलते हैं, स्क्रैच Abrasion भी कहते हैं। जैसे मान लो यहाँ पिन लग गई, ठीक है। एंड ग्रेज Abrasion मतलब रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हो गया। पैटर्न Abrasion मतलब पैटर्न, यहाँ पर जैसे टायर मार्क्स का यहाँ पर पैटर्न दिख रहा है आपको, ठीक है, ओके। <clears throat> तो ये सारी चीजें होगी गाइस। आगे चलें, ageing of abrasion guys, ageing of abrasion हमें पता लग सकता है, मान लो हमारे छिल गया तो हमें पता कर सकते हैं कब छिला है, ठीक है, ये इंजरी कब हुई, ठीक है। तो एजिंग ऑफ Abrasion क्या काम आता है, हमें टाइम डिफाइन करने के लिए काम आता है कि इंजरी को हुए हुए कितना टाइम हो गया, ठीक है। तो गाइस मान लो एब्रेडेड स्किन है, एब्रेडेड जो स्किन है वो रिजल्ट इन स्कैब फॉर्मेशन। जो एब्रेडेड स्किन है उसमें क्या होगा, जो ब्लड है भाई, ब्लड है, ब्लड होता है इधर, मैं छिल गया तो थोड़ा बहुत ब्लड दिखेगा ना, दिखता है आपको, मतलब रेडिश रेडिश हो जाता है ना, तो वहाँ पे जो रेडिश रेडिश है, ब्लड है, ब्लड है वो ड्राइड हो जाता है, ड्राइड हो जाता है और स्कैब बन जाता है। क्या बन जाता है, स्कैब बन जाता है, स्कैब फॉर्मेशन हो जाता है। और धीरे धीरे जो स्कैब बना उसका कलर चेंज होता रहता है और कलर चेंज के हिसाब से उसको बेसिस लेके हम पता कर सकते हैं कितना टाइम हो गया इस Abrasion को। Clear, okay okay. For example 12 से 24 आवर बाद में स्कैब फॉर्मेशन बन, बन जाता है, मतलब आपकी इंजरी हुई, Abrasion हुआ, तो उसके 22 से 24 घंटे बाद में जो ड्राइड ब्लड का ड्राइड ब्लड जो है वो ड्राई हो जाएगा और स्कैब फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। 2 से 3 दिन बाद में जो स्कैब का रंग जो होता है वो भूरा हो जाता है, ब्राउन हो जाता है, एंड 7 दिन बाद में ब्लैक हो जाता है, and finally scab fall off हो जाता है। क्लियर, फॉल ऑफ हो जाता है 7 दिन बाद में।
अब गाइस जो Abrasion है वो दो तरह के हो सकते हैं, एक होता है एंटीमोर्टम Abrasion, एक होता है पोस्टमार्टम Abrasion. एंटीमोर्टम Abrasion मतलब पेशेंट जिंदा है, जिंदा है, जिंदा होते हुए उसे Abrasion हो रहा है, उसे इंजरी हो रही है, ठीक है। तो Abrasion मोस्टली एंटीमोर्टम ही होता है, लेकिन कुछ कभी कभी पोस्टमार्टम भी हो सकता है, मतलब मृत्यु होने के बाद भी Abrasion हो सकता है, क्योंकि जब बॉडी को हम हैंडल करते हैं, बॉडी को भाई किसी आदमी की डेथ हो गई तो बॉडी को जब हैंडल करते हैं तो इधर उधर कूड़ा लग सकता है, तो Abrasion यहाँ पर डेवलप हो सकता है due to handling of body. Okay, postmortem में एंटीमोर्टम Abrasion एंड पोस्टमार्टम Abrasion में क्या डिफरेंस है गाइस? एंटीमोर्टम Abrasion कहीं भी हो सकता है, एनीवेयर हो सकता है, जबकि जो पोस्टमार्टम Abrasion है वो बोनी प्रोमिनेंस पे होता है, क्योंकि हैंडलिंग जब हम करते हैं तो बोनी प्रोमिनेंस पे इंजरी होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, इसलिए बोनी प्रोमिनेंस पे यहाँ पर पोस्टमार्टम Abrasion ज़्यादा देखने को मिलता है। कलर जो होता है रेडिश होएगा, पोस्टमार्टम Abrasion में जो कलर है Abrasion का वो येलो होएगा। वाइटल रिएक्शन पॉजिटिव रहेगी, क्योंकि जिंदा आदमी है, एंजाइम काम करेंगे, तो एंटीमोर्टम Abrasion में जो वाइटल रिएक्शन है वो पॉजिटिव रहेगी। वाइटल रिएक्शन कैसे पॉजिटिव रहेगी मैं बताता हूँ। अगर सपोज ये वाउंड है, एंटीमोर्टम की बात करें, वाउंड है तो वाउंड जहाँ होएगा वहाँ पर एंजाइम्स की क्या होगी, एंजाइम्स खत्म होने लग जाएंगे। जहाँ पर वाउंड हुआ वहाँ पर एंजाइम्स की मात्रा कम रहेगी। तो जैसे यहाँ पर वाउंड हुआ तो यहाँ पर देखो वाउंड हुआ तो वाउंड के आसपास में ये जो एरिया है यहाँ पर एंजाइम कम है, एंजाइम कम है तो यहाँ पर वाइटल रिएक्शन कम होंगी, ठीक है। एंजाइम कम है तो नेगेटिव जोन यहाँ पर देखने को मिलेगा, क्योंकि एंजाइमेटिक एक्टिविटी यहाँ पर कम रहेगी, ठीक है। और जैसे ही वाउंड से थोड़ा सा हम दूर जाएंगे, दूर जाएंगे तो यहाँ पर पॉजिटिव जोन, क्योंकि यहाँ पर एंजाइमेटिक एक्टिविटी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। जैसे ही वाउंड से दूर गए हम तो एंजाइमेटिक एक्टिविटी ज़्यादा देखने को मिलेगी, तो उसको बोलते हैं पॉजिटिव जोन। तो ये सारी रिएक्शन जो है नेगेटिव जोन पॉजिटिव जोन, ये सिर्फ और सिर्फ एंटीमोर्टम Abrasion में ही पाई जाती है। पोस्टमार्टम Abrasion में ये सारी चीज़ें नहीं पाई जाएगी, क्योंकि वहाँ पर गाइस कोई एंजाइम्स ही प्रेजेंट नहीं है। डिफरेंस कहाँ से देखेंगे हम एंजाइम्स का कि यहाँ पर कम है यहाँ पर ज़्यादा है, ठीक है। तो नेगेटिव जोन पॉजिटिव जोन कहाँ मिलेंगे हमें, एंटीमोर्टम Abrasion में, जबकि पोस्टमार्टम Abrasion में ये चीज़ें नहीं मिलेंगी। Vital reaction positive in antemortem abrasion, clear. ये क्या है, वाइटल रिएक्शन ही तो हो रही है, एंजाइमेटिक एक्टिविटी, ओके। तो गाइज ये सारा था antemortem and postmortem abrasion. I hope आपको समझ में आया होगा। ये हमारा Abrasion पे वीडियो कंप्लीट हुआ। होप है बहुत मेहनत लगी है गाइज इस वीडियो को बनाने में, तो थोड़ा सा आपको समझ में आएगा, नहीं समझ में आया तो थोड़ा सा वापस रिवाइंड कीजिए इस टॉपिक को, देन पूरा समझ में आएगा, ओके। फार्माकोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, पैथोलॉजी, ये हमारे थ्री कोर्सेज है सेकेंड ईयर के, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। <coughs> And share to your batchmates, juniors also. And Dr.Anurag Saini MBBS forensic के जो notes हैं एंड बहुत सारे जो videos हैं वो हमारे ऐप पर मिलेंगे फोरेंसिक कोर्स के अंदर, ठीक है। तो वो ऐप को डाउनलोड कीजिए, वहाँ पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। कोई भी डाउट पूछनी हो तो आप इंस्टाग्राम हैंडल पे पूछ सकते हो एंड टेलीग्राम चैनल पे जरूर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि अपडेट्स आपको वहीं मिलते रहेंगे। Thank you guys, stay safe, stay healthy.